अब डिफरेंट salts को देखते हैं। उसमें कॉमन सॉल्ट आता है, bleaching powder, baking soda, washing soda और प्लास्टर ऑफ पेरिस। तो कॉमन सॉल्ट क्या होती है? NaCl जो हम रोज़ खाते हैं, तो वो हमें न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन से मिल जाती हैं। अब बढ़ते आगे ब्लीचिंग पाउडर को देखते हैं। तो उसका फॉर्मूला है C A O C L two, यानी इसे हम क्या कह सकते हैं? कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। तो ये मिलती कैसी है? तो जब हम कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को क्लोरीन के साथ रिएक्ट करवाते हैं तो हमें मिलता है कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, जिसे हम ब्लीचिंग पाउडर भी कहते हैं। तो इसका यूज़ क्या होता है इसे समझते हैं। तो bleaching of cotton and linen, तो यानी कपड़े के ऊपर अगर कोई कलर है तो उसे हम ब्लीचिंग पाउडर से निकाल सकते हैं। तो आप लॉन्ड्री में जब कपड़े देते हो जिसके ऊपर स्टेन लगा है, दाग लगा है, तो वो क्या करते हैं, वो ब्लीचिंग पाउडर से उस दाग को, उस कलर को निकालते हैं। तो ब्लीचिंग पाउडर एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का भी काम करती है केमिकल इंडस्ट्री में। तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या होता है? तो जो केमिकल इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करता है उसे हम कहते हैं ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। और ये डिसइंफेक्टेंट का भी काम करता है, यानी जर्म्स मारने का भी काम करता है। अब बेकिंग सोडा को समझते हैं। तो बेकिंग सोडा क्या होता है? N A H C O three, यानी सोडियम बाइकार्बोनेट हम इसे कह सकते हैं, या सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट भी हम इसे कह सकते हैं। तो बेकिंग सोडा हमें मिलता कैसे है? हम सोडियम क्लोराइड को सी ओ टू, वाटर और अमोनिया के साथ रिएक्ट करवाते हैं, जिसका बाय प्रोडक्ट हमें अमोनियम क्लोराइड और सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट मिलता है, यानी बेकिंग सोडा। अब इसकी यूजेस क्या है इसे समझते हैं। तो ये एंटासिड की तरह काम करता है। तो एंटासिड यानी क्या होता है? एसिड को न्यूट्रलाइज करने वाला। तो एंटासिड एक सॉल्ट कैसे काम कर सकती है? क्योंकि ये एक बेसिक सॉल्ट है। तो ये फायर एक्सटिंग्विशर में भी यूज़ होती है और बेकिंग पाउडर में भी इसका यूज़ किया जाता है। तो आप बोलोगे कि बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर में क्या फ़र्क है, तो आप इसे गूगल कर सकते हो, लेकिन मेन इंग्रेडिएंट बेकिंग पाउडर का बेकिंग सोडा ही होता है। अब वॉशिंग सोडा को समझते हैं। तो इसे हम कहते हैं सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट। तो सिर्फ हम इसे सोडियम कार्बोनेट क्यों नहीं लिख सकते? क्योंकि जो वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन है सोडियम कार्बोनेट का, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप बोलोगे कि वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन क्या होता है, तो इसके ऊपर मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, वो आगे आने वाली है।
तो ये जो टेन वाटर मॉलिक्यूल्स है, इसकी वजह से इस सोडियम कार्बोनेट की प्रॉपर्टीज़ बदल जाती हैं। तो इसे हम कैसे बनाते हैं? Sodium carbonate plus ten water molecules, तो हमें मिल जाता है सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट। तो आप सोचोगे कि ये दिखता कैसा होगा, तो यहाँ पे इसका स्ट्रक्चर है, यहाँ पे देख सकते हो वाटर मॉलिक्यूल ने डायरेक्टली बॉन्ड नहीं बनाया है, लेकिन वो फिर भी अटैच है एक प्रकार से। तो इसकी यूजेस क्या है? तो इसका यूज़ होता है ग्लास, सोप और पेपर इंडस्ट्री में, और इसका दूसरा यूज़ है मैन्युफैक्चरिंग ऑफ बोरैक्स में। वाटर के हार्डनेस रिमूव करने के लिए भी इसका यूज़ होता है। तो हार्डनेस क्या होती है वाटर की? तो वाटर में जब बहुत ज़्यादा मिनरल्स हो जाते हैं तो उसे हम कहते हैं हार्ड वाटर, जो हम पी नहीं सकते। तो इसे रिमूव करने के लिए हम वॉशिंग सोडा का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब प्लास्टर ऑफ पेरिस को समझते हैं। तो ये होता क्या है? तो ये होता है C A S O four dot half H two O. तो आप बोलोगे कि हाफ वाटर मॉलिक्यूल कैसे हो सकता है? क्योंकि दो सी ए एस ओ फोर एक वाटर मॉलिक्यूल को शेयर करते हैं। तो ये हमें मिलता कैसे है? तो जब हम जिप्सम को हीट करते हैं हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पर तो हमें प्लास्टर ऑफ पेरिस मिलता है। तो जिप्सम क्या होता है? Calcium sulphate dot two H two O, मतलब एक कैल्शियम सल्फेट के कंपाउंड के अराउंड दो वाटर मॉलिक्यूल्स हैं, तो इसे हम जिप्सम कहते हैं। तो अगर हम इसे हीट करें और डेढ़ वाटर मॉलिक्यूल को निकाल दें तो हमें मिलता है C A S O four dot half H two O, जिसे हम प्लास्टर ऑफ पेरिस कहते हैं। तो ये वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके कारण इसकी प्रॉपर्टीज़ चेंज हो जाती हैं। तो इसका यूज़ कहाँ पे होता है और इसे प्लास्टर ऑफ पेरिस क्यों कहा जाता है? क्योंकि 17 और 18 सेंचुरीज़ में पेरिस में इसका प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा होता था, तो इसलिए हम इसे कहते हैं प्लास्टर ऑफ पेरिस। तो इसके यूजेस देखते हैं टॉय बनाने के लिए और डेकोरेशन में इसके यूज़ होते हैं। तो जो मूर्तियाँ बनती है गणेश जी की, दुर्गा जी की, वो किससे बनती है? वो प्लास्टर ऑफ पेरिस से ही बनती है। दोस्तों ये था छोटा सा वीडियो salts के ऊपर। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बीच में जो लोगो दिख रहा है उसे दबाकर, और नीचे डिस्क्रिप्शन में Instagram की लिंक है, जाके फॉलो कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।